गोरखपुर से बीजेपी के सांसद रवि किशन इन दिनों लोकसभा चुनाव की तैयारियों में लगे हुए हैं, लेकिन इसी बीच उनसे जुड़ा एक बड़ा मामला सामने आया है। दरअसल मामला यह है कि अपर्णा ठाकुर नाम की एक महिला ने उन्हें अपना पति बताया है। महिला ने दावा किया है कि उन दोनों की एक बेटी भी है और इन दोनों की शादी साल उन्नीस में मुंबई में हुई थी। इसके साथ ही वो बीजेपी सांसद से मांग कर रही है कि अपनी बेटी को अपना ले। इसके साथ ही महिला ने सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से न्याय की गुहार भी लगाई है। दरअसल आपको बता दें कि अपर्णा नाम की एक महिला ने सोमवार को लखनऊ में मीडिया से बातचीत करते हुए बताया है कि वो रवि किशन की पत्नी है। दोनों ने साल उन्नीस में मुंबई में शादी की थी, जिसमें दोनों के परिवार और खास दोस्त भी शामिल हुए थे। अपर्णा का कहना है कि दोनों की एक बेटी भी है। वो चाहती है कि रवि किशन उसे सामाजिक रूप से अपनी बेटी मान ले। साथ ही महिला ने कहा है कि अगर रवि किशन ऐसा नहीं करते हैं तो महिला न्याय के लिए अदालत का दरवाजा खटखटाएगी। इस खबर के सामने आते ही रवि किशन ट्रोल होने लगे हैं और भोजपुरी गायिका नेहा राठौड़ ने सोशल मीडिया पर रवि किशन को तंज करते हुए कहा है कि भाजपा के सांसद और तीन बच्चों के पिता दिनेश लाल निरहुआ जी ने ज्यादा बच्चे पैदा करने वालों को बढ़ती बेरोजगारी की असली वजह बताया है और आज ही रवि किशन जो कि चार बच्चों के पिता है और इनकी संख्या में आज एक और लक्ष्मी आई है, उन्हें बधाई हो। वही महिला का ये वीडियो इंटरनेट पर तेजी से वायरल भी हो रहा है। आपको बता दें कि इस वीडियो के सामने आते ही रवि किशन ने कोई भी प्रतिक्रिया अब तक नहीं दी है। वैसे आपको क्या लगता है, क्या रवि किशन सच में इस महिला के पति और उस बच्ची के पिता है? आपकी राय आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।